हेलो बच्चों, आप लोग कैसे हैं? आपका हमारी Atma Academy चैनल में स्वागत है। आज टॉपिक दिख रहा होगा Logic gates, हमने टू डाल रखा है। <coughs> इसका मतलब लॉजिक गेट का एक वीडियो हम बना चुके हैं, उसको हम सबने समझाया था कि लॉजिक गेट क्या होता है। हमने कहा था कि लॉजिक का मतलब होता है तर्क करने की क्षमता। हम कुछ इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बनाते हैं, एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम बनाया जिसको हमने एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दे दी, उसको उसको सोचने की क्षमता दे दी कि वो कब क्या करेगा। ठीक है, उसमें हमने तीन प्रकार के गेट बताए थे, बे, बेसिक गेट बताए थे। हमने एक बताया था OR gate. OR gate में हमने क्या बताया था कि उसके दो इनपुट होते हैं, सॉरी हाँ दो इनपुट होते हैं और एक आउटपुट होता है, और उसका ये आपका सिंबल था। मैं हल्का सा बताता हूं। ये दो इनपुट थे ए और बी, और एक इसका आउटपुट था, ये OR gate है। और इसमें बताया गया था कि we have a signal if either A or B have signal, इन दोनों में से किसी में भी एक सिग्नल होगा तो वो आपको वहां सिग्नल दिखाई पड़ेगा। ठीक है, उसकी ट्रुथ टेबल याद रखनी पड़ेगी क्योंकि अभी OR gate दोबारा बनाया जाएगा तो OR gate आपको क्लियर मालूम होना चाहिए। तो उसमें बताया गया था कि भाई जैसे ए है और ये बी है और ये है वाई, जिसको कहेंगे ए और बी, ये बुलियन एक्सप्रेशन था। अगर ए जीरो हो बी जीरो हो, हम सर्किट डायग्राम नहीं बता रहे हैं, मेरे स्टेटमेंट से ही क्लियर आपको दिख सुन रहा समझ में आ रहा होगा कि हमारे पास सिग्नल कब होगा, जब ए और बी किसी एक में सिग्नल हो। ठीक है, तो अगर दोनों में सिग्नल नहीं है तो वाई पे आपको सिग्नल नहीं मिलेगा। अगर ए पे सिग्नल है और बी पे नहीं है तो क्या बताया गया कि सिग्नल मिलेगा, because इन दोनों में से कोई भी एक में सिग्नल होगा तो सिग्नल आपको मिलेगा। तो यहां पर वन आएगा, अगर यहां पर नहीं है यहां पर है तो सिग्नल मिलेगा, और दोनों में सिग्नल है तभी सिग्नल मिलेगा। ये आपको बताया गया था ट्रुथ टेबल। ठीक है, इसका जो वेब डायग्राम बता दिया गया था वो देख लीजिएगा वीडियो में, पिछले वीडियो में बताया गया था। तो ये था OR gate. इसके बाद एक था AND gate. AND gate का जो सिंबल था वो ऐसे था, ये सिंबल होता है, इसमें दो इनपुट होते हैं और एक आउटपुट होता है, ए और बी, ये आउटपुट है, ये AND gate है। इसमें क्या बताया गया कि भाई we have a signal if both A and B have a signal. Statement में ही पूरा लॉजिक छुपा हुआ है कि दोनों में से सब, दोनों में से अगर सिग्नल होंगे तब आपको यहां सिग्नल मिलेगा। मतलब अगर हम इसमें ये ए और बी ये इनपुट है और ये आपका A and B equals Y है, तो अगर दोनों में सिग्नल नहीं है तो आपको वाई में सिग्नल नहीं मिलेगा, ए में है और बी में नहीं है तब भी नहीं मिलेगा, ए में नहीं है, बी में है तब भी नहीं मिलेगा, और दोनों में सिग्नल है तब आपको सिग्नल यहां मिलेगा। ये आपका AND gate बताया गया था, ठीक है। इसके बाद अगला था, मैं शॉर्ट में बता रहा हूं, ऑलरेडी बता चुके थे, वही ऐसे होता नहीं, पिछले एपिसोड में आपने देखा तो वही एपिसोड में बताया जा रहा है कि पिछली कड़ी में आपने क्या देखा। उसके बाद एक NOT gate बताया गया जिसमें कहा गया इट निगेट्स द सिग्नल, ये सिग्नल को निगेट करता है। NOT gate का इंडिकेशन कुछ ऐसे था, ये नॉट बनी हुई थी, यहाँ एक इनपुट था ए और एक आउटपुट था वाई। तो यहाँ क्या हो रहा था कि जब ए यहाँ पर है, ये नॉट ए, ये बार लगा देते हैं इक्वल्स वाई। जब हम ए पे सिग्नल देते हैं तो ये सिग्नल नहीं यहाँ पर मिलता है, और जब यहाँ नहीं देते हैं तब सिग्नल यहाँ मिलता है। सिग्नल नहीं देते मतलब जब हम स्विच ऑफ कर देते हैं तब वहां पर करंट मिलती है। कैसे मिलती है वो पिछले वीडियो में आपने बताया है, वो आप देख लीजिएगा। इसके बाद हमने ये तीन बेसिक गेट्स थे, इसके बाद इन तीनों गेट्स से मिलकर के तीन और दो और गेट, वैसे तो बहुत सारे गेट्स हैं, एक्सओआर एक्सॉर गेट होता है, ठीक, वो बाद में हम कभी डिस्कस करेंगे क्योंकि उस ट्वेल्थ के सिलेबस में नहीं है। इसके बाद हमने बताया था नॉर गेट, नॉर गेट बताया गया था क्या होता है, जो और को निगेट करती, नॉट आफ्टर और, मतलब ये आपका OR gate है, ये आपका OR gate है, यहां दो इनपुट थे ए और बी, और यहां पर एक आउटपुट मिला वाई डैश। मतलब अगर मैं ट्रुथ टेबल जो कि बता चुका हूं, अगर मैं ट्रुथ टेबल इसकी देखूं तो क्या बताया गया, ये ए है, ये बी है, और हमको उससे मिल क्या रहा है OR gate में, मैं और की बात कर रहा हूं, ये OR gate है, उसमें क्या मिल रहा है हमको, आउटपुट वाई डैश मिल रहा है। जब मैं, अच्छा और की डेफिनेशन में हमने क्या बताई कि we have a signal if A और बी हैव a signal, ए और बी किसी में भी सिग्नल होंगे तो आपको सिग्नल मिलेगा। अगर दोनों ऑफ हैं तो यहां ऑफ होगा, अगर ये ऑन है ये ऑफ है तब आपको सिग्नल मिलेगा, ये ऑफ है ये ऑन है तब आपको सिग्नल मिलेगा, और दोनों ऑन है तब तो सिग्नल मिलेगा ही मिलेगा। इसके बाद क्या होता है, यहां पर आगे एक NOT gate लगा दिया जाता है, ये NOT gate है। NOT gate क्या करता है, वाई डैश जो है वो नॉट के लिए इनपुट का काम करता है और वाई डैश वाई आपको देता है आउटपुट, और ये क्या करता है, सिग्नल को निगेट कर देता है। तो जब वाई निकालेंगे तो हमें इनपुट में क्या मिल रहा है, वाई, और वाई क्या करेगा, उसको उल्टा कर देगा, जीरो को वन कर देगा, वन को जीरो, वन को जीरो, वन को जीरो। इसका हमने वेव डायग्राम भी बताया है, नॉर गेट का वेव डायग्राम क्या होता है, ठीक है। इसके बाद इसका एक और फिगर था, ये तो आपने दोनों मिला के बनाया, अगर कंबाइंड मिलाएं एक सिंगल तो आप OR gate बनाइए, ये OR gate है, और यहां एक नॉट लगा दीजिए, तो और में नॉट लग गया तो ये हो जाएगा नॉर गेट, ठीक है। इसके बाद NAND gate बताया गया, जो AND gate को निगेट करे। AND gate को निगेट करे मतलब AND जो कहे उसको नकार दे। तो पहले कौन आएगा? पहले AND आएगा, वो कहेगा भाई साहब ऐसा करिए और नहीं करेंगे, पहले NOT नहीं आएगा। तो AND में NOT आफ्टर AND होता है। तो ये हमने बताया था NAND gate, NAND gate and not after AND. तो पहले ये AND gate है, दो इनपुट एक आउटपुट, ये वाई डैश, ये ए और बी इनपुट। AND में हमने जो ट्रुथ टेबल बताई या जो मैंने बूलियन एक्सप्रेशन बताया या लॉजिकल रिलेशन बताया, हमने कहा we have a signal when A and B both have a signal, दोनों में सिग्नल होगा तब वहां सिग्नल मिलेगा। यानी कि अगर मैं इसकी ट्रुथ टेबल बनाऊं, जो कि हम बता चुके हैं कि वाई डैश, मैं AND के बारे में बात कर रहा हूं, मैं NAND नहीं बता रहा हूं, कि जब ये दोनों ऑफ हैं तब वाई डैश जीरो होगा, एक ऑन एक ऑफ तब भी जीरो होगा, क्योंकि स्टेटमेंट क्या कहता है कि both have the signal then we have signal, दोनों में सिग्नल होने चाहिए। ये जीरो ये वन तब भी जीरो, और दोनों वन तब यहां पर आपको सिग्नल मिलेगा। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद यहां पर एक NOT लगा देते हैं, ये NOT लगा देते हैं, और NOT क्या करता है, हमको जो आउटपुट देता है वो इस वाई डैश को निगेट कर देता है। तो जो आउटपुट मिलेगा वो जीरो का वन, इसका वन, इसका वन, इसका जीरो। अगर कंबाइंड फिगर हम बनाना चाहें इसका एक सिंगल फिगर, तो आप क्या करें, AND gate बना दें और AND gate में क्या करें, एक NOT लगा दें और ये वाई आप देख लें। तो आप चाहें तो इस वाली को बनाएं या ना बनाएं, डायरेक्ट ये ए बी और वाई आपको दिखाना है। ये तो इंटरमीडिएट टेबल बना दी जाती है। NAND का मैंने वेव डायग्राम, मैं भूल गया था बताना, तो इसका वेव फॉर्म क्या होता है जरा समझिएगा। NAND का वेव फॉर्म, वेव फॉर्म हमने बताया था कि एक्चुअली होगा क्या है, यहां पर ये आपका अगर ऑन है तो ये, ये ऑफ है तो ये ऑन है, ये ऑफ है तो ये ऑन है। देखिए एक्चुअली ये जो लाइन होती है ना वर्टिकल लाइन, इससे कोई मतलब नहीं है। ये ऑन, सॉरी ये ऑफ, ये ऑन, ये ऑफ, ये ऑन, ये इंटरमीडिएट लाइंस हैं जो इनको वर्टिकल लाइन से मिला दिया जाता है, ठीक। और ये चौड़ाई सेम होनी चाहिए, ठीक है। तो इसका वेव डायग्राम समझिएगा कैसे बनाया जाएगा, जिसको वेव फॉर्म भी कहते हैं, इसको आप बॉक्स वेव भी कहते हैं। कभी कभी बॉक्स वेव बना करके दे देते हैं, अभी हम बता रहे हैं एक दो क्वेश्चन में। देखिए ये समान चौड़ाई की वर्टिकल लाइंस खींच लीजिएगा। हम शायद NAND gate बताना भूल गए थे, इसलिए हम जानबूझ के बता रहे हैं इसको NAND gate का। देखिए ये समान चौड़ाई की वर्टिकल लाइंस खींच ली हमने, ये हमने खींची, इसकी कोई जरूरत है नहीं, लेकिन अब चूंकि उससे डायग्राम सही बनता है। ये टाइम बेस लाइंस होती हैं, ये टाइम समझ लीजिए, एक एक सेकेंड, फिर एक सेकेंड, फिर एक सेकेंड, फिर एक सेकेंड, इसलिए इसकी चौड़ाई सेम रखते हैं। देखो ए में क्या था, जीरो, ए जीरो हो गया, ये जीरो लाइन हो गई। फिर ए वन है, फिर ए वन हो गया, फिर ए जीरो है, फिर ए जीरो हो गया, फिर ए वन है, फिर ए वन हो गया, यानी एक तरीके से ऐसे ए बना, ये वन जीरो वन ऐसे, ये है ए, ठीक है। मेन ये फिगर है, वो तो वर्टिकल लाइन हमने खींची है। ये ए हो गया, राइट। बी में देखिए, पहले बी जीरो है, फिर बी जीरो है, फिर बी वन है, फिर बी वन है, ये बी है। ये दोनों कैसे हैं? ये इनपुट सिग्नल है। आउटपुट कैसे मिलेगा? जब ए जीरो बी जीरो तो ये क्या है? वन है, ये वन है, अगले में भी वन है, अगले में वन है और लास्ट में जीरो हो गया, ये जीरो है, ठीक है। तो ये आपको आउटपुट मिला वाई, ये NAND gate है, ठीक है। जरा समझिएगा, एक नोट लीजिएगा कि अगर हमने आपको बाइनरी नंबर्स कुछ दे दिए और हमने कहा उसका वेव फॉर्म निकालिए, जैसे हमने कहा, एक नोट हम डिस्कस कर लेते हैं, जैसे हमने कहा zero zero one zero one zero one one, इसका वेव फॉर्म बताइए। चौड़ाई आप डिसाइड कर लीजिएगा, पहले जीरो, ठीक, फिर यहां से फिर जीरो, ये दिखना चाहिए कि दो पार्ट में है, इसके बाद वन, इसके बाद जीरो, इसके बाद वन, इसके बाद जीरो, फिर इसके बाद वन और फिर ये वन, ऐसे बनाएंगे आप, ठीक है। अगर ऐसे हमने बना दिया तो ये जीरो, ये जीरो, ये वन, ये जीरो, ये वन, ये जीरो, ये वन, ये वन, तो zero zero one zero one zero one one, इस प्रकार से आप बाइनरी रिप्रेजेंटेशन लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, ये हम बता चुके हैं, NAND gate को कहा जाता है, NAND gate is a universal gate. NAND gate जो होता है वो Universal gate होता है। अब NAND gate की सहायता से तीनों बेसिक gates बनाए जा सकते हैं। तो बेसिक गेट हमने इसलिए बताया कि अगर ये वीडियो आप देख रहे होंगे और पीछे वाला आपने नहीं देखा होगा तो समझ में नहीं आएगा कि AND कैसे बना और कैसे बना, ठीक है। तो NAND gate को कहा जाता है कि NAND gate is universal gate, ये Universal gate है, मतलब इसकी सहायता से हम और gates बना सकते हैं। तो अब हम NAND की मदद से बनाने जा रहे हैं AND, NAND की मदद से बनाने जा रहे हैं NOT, और NAND की मदद से बनाने जा रहे हैं OR। ट्रुथ टेबल आपको क्लियर कर देगी कि जो मैं बना रहा हूं वो सही बना रहा हूं। तो देखिए, सबसे पहले हम बनाने जा रहे हैं कि NAND to NOT, पहले हम बनाने जा रहे हैं कि NOT gate by NAND gate.
NAND gate से हम NOT gate बनाने जा रहे हैं। तो NOT gate आपको याद होना चाहिए। NOT gate क्या कहता है? इट निगेट्स द सिग्नल. मतलब यहां पर जीरो इनपुट करेंगे तो वहां वन मिलेगा। जीरो इनपुट का मतलब ये नहीं करंट देंगे नहीं भाई, हम करंट स्विच नहीं लगाएंगे वहां करंट मिलेगा, ऐसा नहीं है। इनपुट करेगा मतलब स्विच ऑफ करेंगे तो करंट आपको मिलेगी, रास्ते का स्विच, और जब रास्ते का स्विच ऑन करेंगे तो करंट आपको नहीं मिलेगी। अब जरा समझिए करते क्या है इसमें। ये आपका NAND gate है, ये आपका NAND gate है, ये आपका NAND gate है, ये NAND gate हो गया, ये ए है, ये बी है, और ये आपको आउटपुट मिल रहा है। अब हमको ये बताना है कि ये एक्चुअल में न, ये AND NOT gate तरह काम कर रहा है, ये हमको बताना है। तो हम करेंगे क्या, यहां पर ये जो इनपुट है ना आपके ए डैश बी डैश, इसको स्विच कर दो, इसको इस प्रकार से आप जो है जोड़ दीजिए आपस में। इसको स्विच नहीं कहते, शॉर्ट कहते हैं, शॉर्ट कर दीजिए। क्या कर दीजिए, इसको शॉर्ट कर देना। आपको याद हो, अगर कभी आपने देखा हो, आ, शायद ना देखा हो, पंखे में एक कंडेंसर लगा होता है, ठीक है। कंडेंसर एक छोटा सा एक सेल टाइप का होता है, उसमें दो ऐसे वो स्विच निकले होते हैं, दो उसमें टांगे टाइप की होती हैं। तो आप दुकान पे जाओगे तो वो उसको ऐसे जाके उसको तार से टच करता है, चट से बोलता है, यानी वो शॉर्ट कर देता है, यानी उसकी करंट एक तरीके से उसको शॉर्ट कर दिया, इन दोनों को एक बना दिया, ये शॉर्ट करता है, इसको हमने शॉर्ट कर दिया और यहां से इनपुट हमने दिया, ठीक। इनपुट एक्चुअली एक दे रहे हैं, ये दो भागों में बट रहा है और यहां से आपको वाई मिल रहा है। जरा समझिएगा, इस प्रकार से इसको शॉर्ट किया है। अब इसकी ट्रुथ टेबल देख लीजिएगा, ट्रुथ टेबल आप खुद बना लोगे और अपने आप आप समझ जाओगे। यहां पर एक ही तो इनपुट है ना, यहां एक इनपुट है ए, इसके सहायता से मैंने यहां ए डैश दिखाया है, बी डैश दिखाया है और यहां हम वाई दिखा रहे हैं। जरा सावधान, थोड़ा सा दिमाग लगा लो, समझ में आ जाएगा। देखिए, अगर मैं ए में वन जीरो लिखता हूं, यानी यहां पर हम करंट नहीं दे रहे, करंट नहीं दे रहे हैं, या बैटरी लो यहां लगा दी है, या रास्ते का स्विच ऑफ कर दिया, जो समझ लीजिए। जब यहां जीरो करेंगे तो यहां दोनों जीरो हो जाएंगे, यानी ए डैश भी जीरो हो जाएगा और बी डैश भी जीरो हो जाएगा। अब जरा AND gate पे आइए, मैं नॉट, इस नॉट को भूल जाता हूं, मैं AND gate पे आता हूं। रास्ते में AND लगा है ना, AND के बाद नॉट लगा हुआ है। AND में आइए, AND क्या बताता है कि अगर दोनों में सिग्नल नहीं है दो इनपुट में, तो AND क्या करेगा, वो सिग्नल नहीं देगा, यानी नॉट जो AND gate है वो क्या निकालेगा, जीरो। और आगे क्या लगा है, नॉट बहुत बदतमीज है, जब AND ने जीरो निकाला तो नॉट क्या करेगा, वो नॉट इसको वन कर देगा। बात समझ में आई? अब जरा देखिए, क्योंकि एक ही इनपुट है तो या तो जीरो होगा या तो वन होगा। मैंने इसको वन कर दिया तो ए डैश भी वन हो जाएगा और बी डैश भी वन हो जाएगा, ठीक है। अब जरा AND पे आइए। AND, AND क्या कहता है कि we have a signal when both have the signal. इन दोनों में सिग्नल है, है तो AND क्या करेगा, सिग्नल देगा, यानी वन करेगा। रास्ते में बदतमीज NOT, NOT क्या करेगा, उसको निगेट करेगा, यहां जीरो हो जाएगा। अब जरा समझिएगा, इस रास्ते वाले को भूल जाओ, भूल गए। देखिए एक इनपुट है ना, NOT में कितने इनपुट होते हैं, एक इनपुट होता है, एक आउटपुट है ना, होता है। जब मैं NOT में जीरो लगाता हूं तो हमको क्या मिलता है, वन। जब NOT में वन लगाता हूं क्या मिलता है, जीरो। आपने जो इनपुट दिया है NOT के हिसाब से आपको आउटपुट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, मिल रहा है ना। तो ये कैसा गेट हो गया, NOT gate. कौन सा था, NAND. तो NAND gate से हमने क्या बनाया, NOT gate बनाया। तो NOT gate by NAND gate. देखिए अपने आप से क्वेश्चन करिए आप। आपने कहा भाई वन दिया, ठीक दिया, इन दोनों में वन हुआ, हुआ, ये रास्ते में कौन है, AND gate. AND में दोनों इनपुट मिले, मिले, AND क्या करेगा, आउटपुट देगा, देगा, देगा मतलब वन। रास्ते में नालायक NOT, NOT क्या करेगा, जीरो कर देगा। तो वन को मैंने जीरो कर दिया। अपने आप से कुछ नहीं करिए, रटिए नहीं। हमने इसमें जीरो किया, किया, इन दोनों में क्या हुआ, जीरो। रास्ते में कौन है, AND. AND का रूल क्या है, दोनों जीरो है तो नहीं वो आपको सिग्नल देगा। तो इसने क्या किया, जीरो कर दिया। रा, रास्ते में कौन लगा है, NOT. NOT क्या करेगा, बदतमीजी करेगा, उस जीरो को क्या कर देगा, वन कर देगा, कर दिया उसने। तो ये जो टेबल ए से वाई मिला है ये किसकी है, ये NOT gate की है। किससे बनाया, NAND gate से। तो this is the NAND gate by NOT gate by NAND gate. Okay, समझ में शायद आ गया होगा। अब मैं बनाने जा रहा हूं NAND gate से OR gate. समझ में आ जाएगा, थोड़ा सा लॉजिक है, अपने आप समझने की कोशिश करिए। दूसरा मैं बनाने जा रहा हूं OR gate by NAND gate. देखो डायग्राम तो याद करना पड़ेगा आपको, ठीक है। इसमें क्या करते हैं कि एक NAND gate होता है ऐसे, ये याद रखना पड़ेगा। एक ये NAND gate है, एक और NAND gate. Actually truth table decide करेगी, जो ट्रुथ टेबल बनाओगे ना, सत्यता सारणी, वो डिसाइड करेगी ये किस गेट की है, और ये अपने आप समझ में आ जाएगा। ये है आपका, ठीक। यहां से दो इनपुट हैं, ये दो NAND gate हो गए, ये दो इनपुट है। अब हमने क्या किया, इन दोनों इनपुट को शॉर्ट कर दिया, यानी इसको एक बना दिया, और यहां से इनपुट क्या देंगे हम, ए, यानी ये दोनों ए हो गए, ठीक, यानी ये दोनों दो ना होकर के एक हो गए। इसको हमने शॉर्ट कर दिया और यहां से इनपुट क्या दिया, बी। अब ये क्या करेगा, AND क्या करेगा, NOT का क्या करेगा, हमको मालूम है। इसके बाद एक और AND gate यहां लगाएंगे हम, NAND gate, sorry NAND gate लगाएंगे, और ये जो बाहर निकलेगा ना ये इसका इनपुट हो जाएगा, ठीक। इसको दे दो नाम ए डैश बी डैश, इसको दे दो वाई। अब आप अपने आप से क्वेश्चनिंग कर लो, अपने आप समझ में आ जाएगा, आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, नहीं पड़ेगी, नहीं पड़ेगी। सावधान। आइए मैं ए से बात करता हूं, ए से बात करता हूं, ठीक है, बी बात करता हूं, ए किधर जाएगा, ए डैश पे पहुंचूंगा, फिर मैं बी डैश पे पहुंचूंगा, फिर मुझे वाई मिलेगा। जरा समझ लीजिएगा, ए से क्या मिल रहा है, ए डैश। इस NAND gate पर बैठ जाओ, बैठ गए, ठीक है। ए को जीरो कर दिया हमने, देखो ध्यान से, अगर ए जीरो हो जाएगा तो ये दोनों जो तार है ना, इसमें इनपुट क्या होगा, जीरो। AND gate क्या करता है, AND gate कहता है कि अगर भाई दोनों में सिग्नल नहीं है तो AND gate सिग्नल नहीं देगा, तो AND gate क्या निकालेगा, जीरो। ये नालायक क्या करेगा, वन कर देगा, तो ये वन बनेगा कौन, ए डैश, तो ए डैश क्या बन जाएगा, वन। समझ में आई बात? अगर ए जीरो है तो ए डैश क्या बन जाएगा, वन। अच्छा, ए जीरो है और बी भी जीरो है, ए भी जीरो है, भाई दो इनपुट यहां दो करने पड़ेंगे ना, बी भी जीरो है तो बी डैश भी क्या बन जाएगा, वन। यहां तक बात समझ आ गई होगी। यहां पे आइए, ए वन है और बी जीरो है, ए वन है, यहां पे आइए, इसको भूल जाइए, बी को भूल जाइए, ए वन है, ए वन है तो इन दोनों में वन होगा, यानी दोनों तारों में वन होगा। AND gate में क्या होगा, दोनों में सिग्नल आपको मिलेगा, दोनों में सिग्नल मिलेगा तो AND gate क्या करेगा, सिग्नल देगा। ये नालायक क्या करेगा, उसको जीरो कर देगा। तो जब ए वन है तो ए डैश क्या हो जाएगा, जीरो। बी पे आइए, बी जीरो है यानी सिग्नल नहीं है, ये दोनों जीरो होंगे, AND gate क्या करेगा, जीरो, ये नॉट क्या करेगा, वन, तो बी डैश क्या हो जाएगा, वन। ठीक, ए जीरो है और बी वन है, ए जीरो है, यहां पे आइए, ए जीरो तो ये दोनों जीरो, दोनों जीरो, तो एंड क्या करेगा, जीरो, नॉट क्या करेगा, वन, तो ए डैश क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ठीक, अभी मैं यहां नहीं निकल रहा हूं, अभी यहीं पहुंच रहा हूं मैं। यहां पे आओ, बी पे आओ, बी पे क्या लिखा है, वन, बी वन लिखा है कि दोनों वन, एंड क्या करेगा, सिग्नल देगा वन, नॉट क्या करेगा, जीरो कर देगा, बी डैश जीरो हो जाएगा। अपने आप से क्वेश्चन पूछो, अपने आप समझ में आ जाएगा। दोनों वन कर दो, दोनों वन किया, ये देखिए ये वन कर दिया, तो ये वन कर दिया तो एंड क्या करेगा, सिग्नल देगा, नॉट क्या करेगा, जीरो कर देगा।
एक मिनट, ए को वन लिखा तो ये जीरो, ये भी बी भी जीरो हो जाएगा। अब जरा यहां तक बात समझ, यहां पे आ जाओ। देखो A dash one B dash one, ये दोनों वन है ना, ये दोनों वन है, ये दोनों वन है तो AND क्या करेगा, सिग्नल देगा, वन देगा, नॉट क्या करेगा, जीरो कर देगा। तो वन वन का क्या हो गया, जीरो, ये जीरो ये वन, ये जीरो ये वन, यानी कि AND gate को एक जीरो मिल रहा है, एक वन मिल रहा है। AND gate क्या करेगा, सिग्नल नहीं देगा, नहीं देगा ना, तो आगे AND से क्या मिलेगा, जीरो, नॉट क्या करेगा, वन कर देगा। ये वन ये जीरो, ये सिग्नल मिला या नहीं मिला, यहां पर यहां मिला था यहां नहीं मिला था। अब ए वन है, बी ए डैश वन है, ये जीरो है, दोनों में से एक में सिग्नल है, तो AND क्या करेगा, सिग्नल नहीं देगा, नॉट क्या करेगा, वन कर देगा। और दोनों जीरो तो ये क्या करेगा, AND सिग्नल नहीं देगा, नॉट क्या करेगा, वन कर देगा। अब जरा OR gate को समझो। OR gate क्या कह रहा था कि we have a signal if इधर ए और बी हैव a signal, किसी एक में सिग्नल हो। देखो जरा, ये तो बीच का रास्ता, यहां समझिएगा, हमने यहां सिग्नल नहीं दिया, यहां सिग्नल नहीं मिला, एक में सिग्नल दिया सिग्नल मिला, एक में सिग्नल दिया सिग्नल मिला, दोनों सिग्नल दिया सिग्नल मिला। OR gate ये कहता है कि किसी एक में सिग्नल हो तो हमको सिग्नल मिलेगा। तो NAND gate से हमने क्या बनाया, OR gate, तो OR by NAND हो गया। समझ में आ गया होगा, डायग्राम याद करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, ट्रुथ टेबल अपने आप बन जाती है। ओके, आगे देखते हैं। अगला है AND gate by NAND gate. AND gate क्या कहता है कि we have a signal if A and B both have a signal. अगर दोनों में सिग्नल होगा तब आपको सिग्नल मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। देखो इसका तरीका क्या होता है, AND gate में क्या करते हैं, AND gate में क्या होता है, तीसरा है AND gate by NAND gate. ये एक NAND gate है, ये नंद गेट नहीं है, हिंदी वाले कभी नंद बोल जाते हैं, ये NAND gate है, ठीक है। यहां पर दो इनपुट है, ए और बी, एक आउटपुट यहां से निकला। इसके बाद एक AND NAND gate और बनाइए आप, ठीक है, और यहां जो दो इनपुट है ना उनको शॉर्ट कर दीजिए और ये इससे मिला दीजिए, इसके सीधे बना दीजिए, थोड़ा सा टेढ़ा बन गया है, कोई दिक्कत नहीं है, तो तार मिलाना है। देखिए ये यहां से आपका ए डैश निकला और ये आपका वाई निकला। नाम अपने हिसाब से आप लिख सकते हैं, आप ये वाई लिख सकते हैं, ये वाई डैश लिख सकते हैं, ये ए डैश बी डैश और यहां पर वाई लिख सकते हैं। हम बना के आ रहे हैं AND gate. AND gate क्या कहता है, when both have a signal then we have a signal. इस कंसेप्ट को यहां यूज करना है। जरा ट्रुथ टेबल में आ जाओ।
ट्रुथ टेबल ही अपने आप डिसाइड कर देती है कि ये एक्चुअल में AND gate है कि नहीं है। हम ए बी में सप्लाई करेंगे और वाई को चेक करेंगे। देखो ध्यान से, पहले ए और बी, वाई का मतलब A dash B dash, A dash और बी डैश, और यहां क्या मिलेगा वाई। आप वाई डैश रास्ते में लिखिए या ना लिखिए कोई फर्क नहीं पड़ता, और लिखना चाहो तो लिख सकते हो, वाई डैश लिख दो रास्ते में, वाई डैश, फिर ए डैश, फिर बी डैश, फिर वाई। अब जरा समझिएगा, देखो अगर ए में जीरो कर दें और बी में जीरो कर दें, दोनों में जीरो कर दें, अपने आप से क्वेश्चन करिए, AND gate क्या करेगा जीरो, नॉट क्या करेगा वन, तो वाई डैश क्या हो जाएगा वन। मैं अभी इसको भूल जाता हूं, यहीं पे आइए। अगर ए को जीरो कर दें और बी को वन कर दें तो AND gate क्या कहता है, AND gate कहता है कि we have a signal when both have the signal. इन दो में से एक में सिग्नल है तो हमको यहां सिग्नल नहीं मिलेगा AND gate के द्वारा, लेकिन नॉट क्या करेगा, इसको सिग्नल बना देगा। AND तो जीरो करेगा, नॉट क्या करेगा वन कर देगा। इसमें वन है, इसमें जीरो है, तभी नॉट वन कर देगा। इसमें वन है, इसमें वन है, तो AND क्या करेगा सिग्नल देगा, नॉट क्या करेगा इसको जीरो कर देगा। अब यहां पे आ जाओ, जब वाई डैश जीरो है, वन है, तो ये दोनों कैसे होंगे, ये दोनों वन वन होंगे, नहीं होंगे। जब वाई डैश वन है, ये दोनों वन वन होंगे, क्योंकि ये वाई डैश ही तो यहां दो भागों में ब्रेक हुआ है। जो वाई डैश होगा वही ए डैश बी डैश होंगे, यहां भी वन वन होंगे, यहां पे जीरो जीरो होंगे। यहां पे आओ, दोनों वन वन है, दोनों वन वन है, तो AND क्या करेगा, ये भी वन ये भी वन, AND क्या करेगा वन कर देगा, नॉट क्या करेगा जीरो कर देगा, इसको जीरो कर देगा, जीरो कर देगा, यहां वन कर देगा। अब ये जो बीच वाली टेबल है ना, ये अपने दिमाग से हटा दो, ये इंटरमीडिएट टेबल से हटा दीजिए। जब दोनों जीरो तो यहां जीरो, एक जीरो तब भी जीरो, एक जीरो तब भी जीरो, दोनों वन तब भी वन। AND क्या कहता है कि we have a signal when both A and B have a signal. तो एक्चुअली में ट्रुथ टेबल दो इनपुट से एक आउटपुट जो दे रही है वो किसकी लग रही है, ये AND gate की है। तो this is the NAND gate which is the universal gate. इसकी सहायता से आपने इस गेट को समझा। तो this is the end of this lecture. Okay, thank you.